Hello everyone, welcome to Humanities Concept. तो आज हम लोग my mother at sixty six का central idea पढ़ेंगे। तो central idea पढ़ने के पहले हम लोग एक मिनट में जल्दी से पोएम को एक बार रिवाइज़ कर लेते हैं, जिससे क्या होगा, जिसको, जिसने कभी पोएम नहीं पढ़ी होगी तो उसको समझ आ जाएगा पोएम में क्या है, और जिसने पढ़ी होगी उसको रिवाइज़ हो जाएगा और central idea समझने में और हेल्प होगी। तो पोएम में क्या रहता है कि जो कमला दास हैं वो बताती हैं कि वो अपने पेरेंट्स के घर से कोचिंग एयरपोर्ट की ओर जा रही होती हैं। उनके साथ उनकी मम्मी भी होती है, उनकी माँ भी होती हैं, जो बगल में गाड़ी में बैठी होती हैं। तो जाते जाते वो क्या देखती हैं कि उनकी माँ बगल में बैठी हुई हैं, जो वो थोड़ा सा मतलब झपकी ले रही हैं, वो सो रही हैं और सोते हुए उनका थोड़ा सा मुंह खुला है और वो बहुत ही एकदम डल लग रही हैं देखने में, एकदम उनकी स्किन, अ, पेल मतलब पीली कलर की हो गई है, पीलापन है और कोई भी शाइन नहीं है उनके चेहरे में। और एकदम वो ये महसूस कर पाती हैं कि उनकी माँ जितनी बूढ़ी दिख रही हैं वो असल में भी उतनी बूढ़ी अब हो चुकी हैं, और ये सोच के उनको बहुत बुरा लगता है, उनको बहुत दुख पहुंचता है। तो वो क्या करती हैं, अपना माइंड डाइवर्ट करने के लिए अपनी गाड़ी से बाहर खिड़की की ओर देखती हैं, खिड़की से बाहर की ओर देखती हैं तो वो क्या देखती हैं कि, अ, कुछ स्प्रिंटिंग प्ला-, ट्रीज़ देखती हैं और मेरी चिल्ड्रंस देखती हैं। इसका क्या मतलब है कि जब आप गाड़ी से जा रहे होते हैं तो आपके साथ साथ आपको लगता है कि जो साइड में पेड़ लगे होते हैं कि वो भी आपके साथ साथ चल रहे हैं, पर ऐसा नहीं होता है। ऐसा लगता है कि वो बहुत तेज़ आपके साथ दौड़ रहे हैं। और जो बच्चे थे, जो, जो बच्चे उन्होंने देखे, वो बच्चे, उन बच्चों में बहुत ही स्पार्क था, वो बहुत एनर्जेटिक थे, बहुत एक्टिव लग रहे थे और बहुत खुश लग रहे थे, वो एकदम फ्रेश फील कर रहे थे। तो ये सब देखती हैं और फिर उनके मतलब एक कहीं ना कहीं दिमाग में चल रहा होता है कि ये बच्चे मतलब कितने एक्टिव हैं, कितने फ्रेश हैं, कितने एनर्जी है इनके अंदर, और मेरी माँ, मेरी माँ के अंदर मतलब ये चीज़ें नहीं हैं, अब वो बूढ़ी हो चुकी हैं। तो कहीं ना कहीं उनको एक सेपरेशन का डर था कि कहीं वो अपनी माँ से अलग ना हो जाए, कहीं उनकी माँ की मतलब मृत्यु ना हो जाए। यही सोच के वो बेचारी दुखी हो रही थी और परेशान हो रही थी। आगे क्या होता है, जब वो कोचिंग एयरपोर्ट पहुंच जाती हैं तो वो फिर से अपनी माँ की तरफ देखती हैं, जिनका चेहरा फिर से वही पेल स्किन, स्किन लग रही होती है, मतलब पीलापन लग रहा होता, होता है उनके चेहरे पे। और फिर वो अपनी माँ से लेकिन कुछ नहीं बोलती हैं, वो वहीं पे खड़ी रहती हैं और उनको एक अपने बचपन का डर वापस याद आ रहा होता है। तो क्या होता है कि जो भी छोटे, जब हम लोग छोटे रहते हैं तो सबके मन में ये डर ज़रूर होता है, एक न एक बार ज़रूर आता है कि कहीं हम लोग के मम्मी पापा हम लोग को छोड़ के ना चले जाएं, तो ये डर बना ही रहता है। तो उनको वही डर वापस याद आ रहा था। फिर वो क्या करती हैं, वो कुछ नहीं कहती हैं, वो अपनी माँ से बोलती हैं सी you soon अम्मा, फिर मिलेंगे, ऐसा वो बोलती हैं। उसके बाद वो क्या करती हैं, सिर्फ स्माइल करती हैं और स्माइल करती हैं, वो सिर्फ हंसती रहती हैं, वहाँ खड़े होते मुस्कुराती रहती हैं। तो यहीं पे ये पोएम ख़त्म हो जाती है। अब हम लोग अपना central idea पढ़ते हैं।
तो अब हम central idea पढ़ते हैं, पर एक इंपॉर्टेंट चीज़, जैसे हम लोग central idea याद करते हैं कि हमें एकदम परफेक्ट लिखना है अपने बोर्ड एग्ज़ाम में, तो कभी-कभी क्या होता है ना कि हमें एग्ज़ाम के प्रेशर की वजह से या फिर कुछ भी हो जा-, हो जाता है तो एग्जैक्ट वर्ड याद नहीं आ रहे होते हैं कि हमने क्या याद किया था, एक दो लाइन हम भूल जाते हैं। तो लेकिन अगर आप central idea पूरा अच्छे से आपको समझ में आ गया, आप समझ लेते हैं उसको, तो आप अगर लर्न नहीं भी करेंगे उसको तो भी आपके पास अपने खुद के वर्ड्स होते हैं, आप खुद के वर्ड्स में लिख सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। आप पहली लाइन ये लिख देंगे, the poem my mother at sixty six is composed by Kamala Das, ये लिख देंगे। उसके बाद आप पढ़ते हैं हम लोग, the central idea of the poem is ageing which is external law of nature. Everything has to change one day and therefore the, the poet has portrayed in the constraint of an old age which she found in her mother. सबसे पहले क्या लिखा है कि ये जो पोएम है ये कंपोज की गई है कमला दास जी के द्वारा। उसके बाद क्या लिखा है कि इसमें मेन चीज़ ये बताई गई है कि जो एजिंग है, जो आपका एजिंग है वो एक नेचुरल प्रोसेस है, मतलब उम्र एक नेचुरल प्रोसेस है, उम्र का बढ़ना। और जो भी इस दुनिया में चीज़ है, दो जो भी है वो एक न एक दिन बदलेगा। और जैसे आप अभी यंग हैं तो आप बूढ़े होंगे, और फिर जब आप बूढ़े होते हैं तो आपके सामने क्या परेशानी आती है, क्या समस्या आती है, क्या बाधा आती है, तो ये वो महसूस कर पा रही थी अपनी माँ को देखकर। आगे देखते हैं, on this earth whenever a human being is born is she or he has to grow up and face different situations that are put in front by life. Wait, तो एक बार फिर से देखते हैं यहाँ पे, on this earth whenever a human being is born he or she has to grow up and face different situation that are put in front by life. तो इसमें बताया गया है कि जब भी आप इस धरती पर, इस दुनिया पर जन्म लेते हो और तो आपको क्या होता है, आप बड़े होते हो, आपको ग्रो होना पड़ता है और ज़िंदगी और लाइफ की सारी प्रॉब्लम्स का, आपको सारी सिचुएशंस का सामना करना होता है। When a person is young then he she is full of energy and then sorry and then old and then one day has to die. इसमें बताया गया है कि जब आप, अ, यंग होते हो, जब आप यंग होते हो तो आपके अंदर क्या रहता है, आप फुल ऑफ एनर्जी रहते हो, आपके अंदर बहुत एनर्जी रहती है और एक पॉजिटिव वाइब होती है आपके अंदर और स्पार्क होता है, एक्टिव रहते हो आप लोग कंपैरिजन टू, अ, ओल्ड पीपल्स। आपके अंदर ज़्यादा, अ, जीने के लिए वो रहता है। और फिर क्या होता है, धीरे धीरे आप बूढ़े होते हो और फिर एक दिन आपको मरना होता है। During the course of life we met many peoples, make friends, many peoples do leave us. और क्या होता है कि जब हम ज़िंदगी पे इसी तरह आगे बढ़ते जाते हैं, अ, इतना लाइफ एक्सपीरियंस करते हैं हम लोग, तो ये लाइफ एक कोर्स की जैसे बताई गई है यहाँ पे। तो जब हम अपनी day to day to day life में हम आगे बढ़ते रहते हैं और सारी सिचुएशंस हैंडल करते हैं और कुछ ना कुछ हर दिन हम लोग सीखते रहते हैं, तो क्या होता है कि इस दौरान हमें बहुत सारे नए लोग भी मिलते हैं और हमारे दोस्त भी मिल दोस्त बनते हैं, नए नए फ्रेंड्स बनते हैं और और हम लोगों को छोड़ कर भी जाना पड़ता है, हम लोग को भी छोड़कर जाना पड़ता है। This whole poem is concentrated on that pain only. तो ये सारी पोएम इसी पेन पर कॉन्सेंट्रेट कर रही है। ये इसलिए बोला गया है कि जो कमला दास अपनी पोएम में उन्होंने बताया है कि उनको दुख और दर्द किस लिए हो रहा था, उनको इसलिए हो रहा था क्योंकि उनको अपनी माँ माँ से सेपरेशन सेपरेट होने का डर था कि कहीं उनकी माँ से वो अलग ना हो जाए, वो सेपरेट ना हो जाए, क्योंकि उनकी माँ इतनी बूढ़ी हो चुकी थी, इतनी वीक हो चुकी थी वो, और वो अभी यंग थी, तो वो ये सोच रही थी कि उनकी माँ से वो अलग ना हो जाए, वो सेपरेट ना हो जाए, इसलिए वो बहुत दुखी थी। आगे देखते हैं। The poet also mentioned the close relationship between uh, sorry which a mother and a daughter share. और पोएट ने यहाँ पे uh, एक क्लोज रिलेशनशिप के बारे में भी बताया है जो एक माँ बेटी के बीच में होता है। Everyone has a deep feeling feeling of love for their mother. सबके अंदर सबके अंदर अपनी माँ के लिए मतलब बहुत सारा प्यार होता है, बहुत भावनाएँ होती हैं। And we are always very wonderful and tense. There is a pain deep inside us when we have to leave them. और हमेशा इस चीज़ का डर रहता है और हमारे अंदर बहुत ज़्यादा मतलब दुख होता है और एक डर छुपा होता है, पेन छुपा होता है दर्द का कि हम उनको खो ना दें। So does Kamala Das feel while going away from her mother from her mother who has grown old. और ऐसी कुछ फीलिंग कमला दास को भी आ रही होती है जब वो अपनी माँ के पास बैठी होती है और वो उनसे दूर जा रही होती है। तो ये सब बातें इस पोएम में भी डिस्कस की गई थी कि जैसे वो उनके पास बैठी थी ना तो उनको लग रहा था कहीं वो अपनी माँ से सेपरेट ना हो जाए, वो अलग ना हो जाए, उनकी माँ उनको छोड़ के ना चल जाए। तो उसी बारे में बताया जा रहा है कि ये उन्होंने भी फील किया था। So does Kamala Das feel while going away from her mother. Kamala Das ने भी ये फील किया था जब वो अपनी माँ से दूर जा रही थी। Who has grown old, और उनको लग रहा था कि मतलब उनकी माँ उनसे दूर ना चली जाए। And when and when sadness she is also feeling guilty that when her mother needs her she is not there. और उनको इस बात का गिल्ट भी हो रहा था कि जब उनकी जब उनकी माँ को उन, उनकी आवश्यकता है, उनकी ज़रूरत है, तब वो वहाँ पर नहीं है। तो यहीं पे Central idea ख़त्म होता है। आपको पोएम के बारे में पता होना चाहिए। अगर आप पोएम पढ़ेंगे और आपको पता होगा पूरी पोएम में बता क्या रहा है, वो कहना क्या चाहती हैं, तो आपको बहुत आसानी होगी Central idea लिखने में। और पेपर में आप कितना भी याद कर लो, आप भूलेंगे तो है ही। तो अगर आपको पता रहेगा क्या है एक्सप्लेनेशन और वो क्या कहना चाहते हैं पोएट, तो आप अपने वर्ड्स में लिखेंगे, जो कि सबसे बेस्ट होता है अपने वर्ड्स पे लिखना, क्योंकि याद तो कर लेंगे पर भूलेंगे ये तो श्योर है। तो आप अच्छे से समझ गए होंगे और थैंक यू.